आज की प्रोटीन रिच डिश देखने के बाद आपको प्रोटीन की जुरूरत कभी नहीं पड़ेगी बहुत सारे विवेज ने रिक्वेस्ट किया था कि कुछ हेल्दी और नुट्रिशिस डिश में उनके साथ शेर करो तो आज में लेके आयों एक सूपर हेल्दी सालेट जो की है प्रोटीन सालेट बिना टाइम वेस्ट करें चलो इसको बनाते तो प्रोटीन सालेट के लिए एक बाउल में लेंगे बॉयल चने इसको मैंने साथ से आठ गंटे सोक करके बॉयल कर लिया है इस आरक ग्रेट सोर्स वेजटेरियन प्रोटीन सालेक बनाने के लिए इनको एक बाउल में डाल लेंगे इनको हमें उतना ही बॉयल करना है कि इनकी उपर की लेर ना निकले ये थोड़े खिले खिले दिखें तो मैंने लगबग 2 कप चने लिये हैं अब हम डाल रहे हैं अनदर रिच सोर्स वफ प्रोटीन पनीर जिसे कि हम सब को पता है पनीर के अंदर प्रोटीन की मातरा भरपूर होती है उसके बाद डालेंगे 1 cup chopped tomatoes इनको मैंने बारीक बारीक काट लिया है फिर हम डालेंगे अपने salad के अंदर chopped onions उसके बाद बिना चिले nicely cut and diced cucumber विच इस अ गुट सोर्स वफ फाइबर अब हम डालेंगे roasted peanuts again विच गिवस उस high protein and healthy fat उसके बाद डालेंगे sprouts ये अंकुरित मोंग डाल मैंने market से ली है आप इसको बहुत असानी से घर पे बना सकते हैं डाल को एक रात भिगो के दिन भर सूती कपड़े में लपेट कर रखें आपकी डाल अंकुरित हो जाएगी अंकुरित होने से इसकी protein की मातरा और बढ़ जाती है लास्ली डालेंगे इसमें फ्रेशली चॉप्ट कोरियंडर लीज यानि की धनिया पत्ता प्रोटीन सेलेट की हमारी सभी हाई अन प्रोटीन इंग्रीडेंट्स डल गए हैं इस सेलेट में डलने वाली एक एक चीज हमारे लिए बहुत हेल्दी है अब बनाएंगे हम इसके लिए सीजने उसके लिए एक बाउल में लेंगे एक चमच ओलेव ओल ये ओल डालना ओप्शनल है आप चाहें तो ना डालें ये सेलेट को थोड़ा ग्लॉसी लुक देता है and no doubt it is a very good oil as it contains high amount of antioxidants which are very good for us उसके बाद लेंगे एक चमच lemon juice again a good source of vitamin C to give it a little tangy taste उसके बाद लेंगे हम एक चमच नमक आदा चमच काला नमक एक चमच चाट मसाला और आदा चमच बुना हुआ जीरा थोड़ी सी काली मिट्च टेस्ट के लिए and हाँ black pepper is also a good source of iron अपनी सीजनिंग को अब हम अच्छे से मिला लेंगे इससे हमारा सालड बहुत ही चटपटा और पैपरी बनेगा इसको अब हम अपने बड़े वाले बाउल में फिला कर पोर कर लेंगे और उपर से डालेंगे finely chopped green chilli यहां पर मैंने दो चोटी चोटी हरी मिर्च ली हैं अब सभी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे ताकि हमारी सीजनिंग के फ्लेवर हमारे सालड में अच्छे से मिक्स हो जाएं एक चीज का ध्यान रखें कि हमें सभी वेजिटेबल्स लगभग चने के साइज के कट करने हैं सो दाट वेन यू गेट वाइट यू गेट लिटल बिट ओफ एवरीथिंग और छोली के साथ साथ इसमें आप स्प्राउटिट काले चने भी डाल सकते हैं अगर थोड़ा कॉंटिनेंटल टेस्ट देना है तो इटालियन सीजनिंग भी डाल सकते हैं तो लो हमारा प्रोटीन सालेट बन के तयार है फील फ्री तो अट वाटेवर यू लाइक जैसे की ड्राइ फ्रूट्स, फ्रूट्स, पॉमिग्रिट जो भी सबजी है फ्रूट्स आप पसंद करते हैं आप इस सालेट के अंदर डाल सकते हैं हमारा हाई अन प्रोटीन सालेट बन के तयार है चलो इसको टेस्ट करते हैं कि यह बना कैसा जब भी आप salad का नाम सुनते होगे तो आपके दिमाग में आता होगा कि कुछ फीका या फिर टेस्टलेस होगा पर इस salad के साथ ऐसा बिलकुल लेंगे क्योंकि इसके नडला है अमचूर, लेमन और सॉल्ट जो कि इसको खुब चटपटा टेस्स दे देता है आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, खुद खाएं और दूसरों को भी खिलाएं और जब आप इसको बनाएं तो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरे चनल आशिमास किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी सभी न्यू वीडियो की अपलोड आपके पास उसी वक्त पहुंच आए मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में अंतल दें तेक केर गुडबाय और हपी कुकिंग विद आशिमास किचन